हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम डू टू माई YouTube चानल आज हम बात करेंगे कि आप प्रफेशन किसे चूँज कीजे जो बंदा बहुत अच्छा लिखता है वो रैटर बन जाता है जो बंदा बहुत बढ़ा गाता है वो सिंगर बन जाता है और जिसे गाडियों से बहुत प्रेम होता है वो इंजिनियर बन जाता है तो आपको कैसे बचलेगा कि आप ट्रेडर बनने के लिए सही है या नहीं क्या-क्या qualities हैं जो एक good trader को एक bad trader के साथ अलग करती है यानि कि दोनों को differentiate करती है आज हम 10 ऐसी qualities की बात करेंगे जो एक good trader में आपको हमेशा दिखने को मिलेंगी और एक bad trader में नहीं दिखने को मिलेंगी अगर आप में वो सब qualities हैं तो आप भी बन सकते हैं एक अच्छे trader एक अच्छे trader के लिए जो पहला point है वो यह है कि वो कभी भी अप गलत होने से डरता नहीं है वो डरता है क्या नहीं वो अपने कभी भी ट्रेड के लिए नहीं डरेगा he is never worried about his trade he is worried about his losses on the contrary जो एक बुरा trader होगा he is always worried about his trade never worried about his losses मतलब कि जो अच्छा trader है वो हमेशा समझता है कि वो गलत हो सकता है जबकि जो एक बुरा trader है वो हमेशा मान कर चलेगा कि वो सही है और वो losses लेता रहेगा तो ये पहली quality है अगर आप में भी है ये वाली quality कि आप भी अपने losses को लेकर के जादा conscious हैं अपने trade setup से लेकर तो आप भी एक अच्छा trader हो सकते हैं दूसरा जो एक अच्छा trader होगा वो हमेशा अपनी winning and losses को analyze करेगा ताकि अपनी winnings को consequently दुबारा दुबारा यूज़ करके और winnings लेकर आपाए और losses को देखेगा कि कहां गलती होई और ताकि उसके आगे उसे losses ना हो जब कि एक बुरा trader हमेशा अपनी winnings को celebrate करने में busy हो जागा जब losses होंगे तो वो market को या दूसरों को blame करेगा उसको वो देखेगा कि मैं यह blame ना लो तो आप भी अगर आनलेस्ट करना पसंद करते हैं अपने winnings और losses को तो stock market आपके लिए सही हो सकता है तीसरा जो point है हमारा वो यह है कि जो भी अच्छा trader होता है वो हमेशा long term सोचता है कि long term एक company कैसा perform करेगी long term क्या-क्या gains हो सकते हैं जब कि जो एक बुरा trader है एक bad trader है वो हमेशा short term देखा कि अच्छा मैं get quick rich schemes ढूंड़ेगा कि अच्छा मैं जल्दी कैसे मीर हो सकता हूं stock market का मतलब ही उसके लिए है जल्दी पैसा कमारा जबकि एक अच्छा trader है तो intrinsic value अच्छी value ढूंड रहा है एक अच्छा business देख रहा है और long time frame के लिए देखता है और long term vision रखता है market को लेकर के जो एक अच्छा trader है वो हमेशा अपने साथ risk management का plan लेकर चलेगा risk management मतलब कि वो देखेगा कि वो risk अपना कैसे manage कर सकता है उसके अपने कितने resources हैं वो कितना losses ले सकता है वो उसी साथ में trade setups बनाएगा जबकि जो बुरा trader है वो बहुत ज्यादा risk लेगा ज्यादा profit के लालज में and end में वो सब कुछ गवा देगा तो एक अच्छे trader को एक proper risk management हमेशा आती है जो 6th point है हमारा अच्छे trader का वो यह है कि वो हमेशे trading strategy follow करता है trading strategy को पहले बनाएगा फिर उसे back test करेगा या फिर बहुत कम amount से live test करेगा market में and जब वो उसके पूरी testing complete हो जाएगी जब वो एक tested trading strategy को पूरा complete कर लेगा उसके बाद ही वो अपने पूरे portfolio के साथ strategy के में काम करेगा जब की जो एक बुरा trader या तो वो strategy रखेगा ही नहीं और रखेगा तो उसे back test नहीं करेगा जो एक good trader है वो मेशा compounding की importance को समझेगा कि अगर मैं अपने profits को सिर्फ जितनी needs और जितनी requirements उतने पैसे withdraw करके वो अपने profits को दुबारा invest कर देता है अपनी ही trades में जब की एक बुरा investor क्या करेगा बिल्कुल सही वो उन्हीं पैसों को खर्च करने की कोशिश करेगा he'll like to spend his profits क्योंकि उसे यह लगता है कि अगर मैं profit spend कर देता हूं तो उसके उसके लिए वो इसलिए कब trading करना था क्योंकि वो profits से spend करना जाता है जबकि जो smart trader है वो compounding importance को समझके उसे दुबारा invest करेगा अपने portfolio में जो एक smart trader है उसके लिए learning important है तो वो learning को जादा importance देगा trading से अगर वो तुसने दो घंटे ट्रेड करना है तो चार घंटे पहले learn करेगा जबकि जो एक bad trader है वो learning को बिलकुल importance नहीं देगा वो सिरफ trading पर ध्यान देगा और trade status के बाद अपना time बाकी चीज़ों पर लगाएगा जबकि एक smart trader है वो बार बार सीखने के लिए और जाता रहेगा और वो और सीखने के उसके हमेशा चाहत रहेगी जिससे वो हमेशा औ कोई बात नहीं हमें next time गलती नहीं करूँ है and he will move on but जो एक poor trader है यहां पर जो एक bad trader है वो rigid mindset के साथा था यानिकि वो अपनी गलती मानेगा ही नहीं वो हमेशा आग्यू करेगा और losses लेता रहेगा कि हाँ मेरा trade setup ही सही है और losses होते रहेगा तब भी market में रहेगा तो अपनी अपनी गलती मानेगा नहीं इसलिए वो गलती दुबारा दुबारा होती रहेगी एक good trader since flexible mindset का था वो एक बार में अपनी गलती समझ करके move on कर लेगा और दुबारा वो गलती नहीं दोराएगा को वो पहली गलती से सीख जाएगा जो एक सबसे यह वाला point में सबसे important लगता है कि जो smart trader है वो emotions को side पर रखकर trading करता है यह investing करता है वो अपने emotions नहीं आने देता जबकि जो bad trader यह poor trader है वो हमेशा अपने उसके emotional biases आ जाएगा उसकी trading और investing में जिसका नुकसान क्या होगा कि उसे ultimately losses लेने बढ़ेंगे जैसे कि वो एक share खरीद लेगा क्योंकि उसका owner उसी के शहर से है जहां से वो आता है या फिर वो एक company में इसलिए पैसे अपने लगा लगा देगा क्योंकि उसके friend ने लगाया हुए या फिर इसलिए कि एक ऐसी कोई stock जिसमें से उसमें पहले कभी पैसे कमाये हो वो उसमें आज भी आप में भी इसमें से 6 से जाधा qualities हैं तो आप भी बन सकते हैं good trader और एक good trader से अच्छा कोई profession नहीं है और एक bad trader से बुरा disaster भी कुछ नहीं है तो आज आपको decide करना है कि आपको एक अच्छा trader बना है या बुरा trader बना है ऐसा ही content देखने के लिए subscribe करें मेरे channel को thank you and आप अगली वीडियो किस-किस टॉपिक पर बनाए और किस तरह के टॉपिक आप जानना चाहते हैं हम लोग इसमें stock markets और alternate assets कवर कर रहे हैं alternate assets में क्रिप्टो क्रंसी पोकर श्रेकिंग और बहुत सारे passive income sources के बारे में अपने चारव में बताएंगे तो आप मुझे बता सकते हैं के नीचे comment section में लिख करके कि आप कैसा सा और content चाहते हैं आप किस-किस टॉपिक पर चाहते हैं कि हम वीडियो बनाए थैंक यू, have a nice day, bye-bye